hello friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। मैं हूं कौशु, COOK WITH KAUSHU में स्वागत है। तो friends, आज आपके साथ शेयर करेंगे नवरात्रि स्पेशल sabudana की recipe, जो बहुत ही चटपटी सी, बहुत ही कुरकुरी और बहुत ही अच्छी लगेगी आपको, बहुत ही टेस्टी लगेगी। यकीन मानिए, अगर आपने एक बार इसको बना लिया तो आप बार बार बनाएंगे और अगर एक बार सुबह खा लिया तो आपको शाम तक भूख नहीं लगेगी। बहुत ही टेस्टी बनती है। तो friends, चलते हैं बनाने के लिए। तो सबसे पहले हमने लिया है एक कटोरी sabudana. Sabudana आप कोई भी ले सकते हैं, छोटे वाला या बड़े वाला। और कढ़ाई में डालकर हम इसको दो से तीन मिनट तक गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और अच्छे से इसको भून लेंगे। तो भूनने का आपको पता लग जाएगा, जब ये दाने हमारे हल्के हल्के चटकने लग जाएंगे तो ये ऊपर फूल के ऊपर आ जाते हैं, तो बहुत ही अच्छे से ये भुन जाता है, बिल्कुल भी काला नहीं होता। और आप इसको लगातार चलाते रहें। तो इसको दो से तीन मिनट तक भूनने के बाद ठंडा होने देंगे। इसके बाद हम इसको रखेंगे पीसने के लिए
और हम इसको बिल्कुल बारीक पीसेंगे। तो आप ठंडा होने के बाद इसको पीसे, गरम गरम में नहीं पीसना है, नहीं तो मिक्सी है वो हमारी काफ़ी गर्म हो जाती है, जो ये जार है काफ़ी गर्म हो जाता है। तो यहाँ इस तरह से मैंने इसको बिल्कुल बारीक सा पीस लिया है, हल्का सा दरदरा रह भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है। हम इसमें डाल लेंगे गर्म पानी। तो गर्म पानी जब डाल लेंगे तो बिल्कुल सॉफ्ट सा आटा हमारा बन जाता है। और अब इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल लेंगे, एक साथ में हम ज़्यादा पानी इसमें नहीं डाल लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगाएंगे। तो जब इस तरह से आटा लगाएंगे तो बिल्कुल ये आटा हमारा सॉफ्ट बन जाता है। तो हमें देख लेंगे, हमें इसको ज़्यादा गीला भी नहीं करना है, ना ही हमें इसको सूखा रखना है, इतना रखना है ताकि हमारा जो sabudana है वो अच्छे से फूल जाए। हमें इसको इतना ही गीला करना है। तो यहाँ मैंने इसमें, इसमें आधा कटोरी हमारी पानी की आराम से लगी। तो यहाँ मैंने इसको अच्छे से गूँथ लिया है और इसको हम दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। दस मिनट के बाद हम इसको दोबारा से गूँथेंगे। तो यहाँ दस मिनट हो चुका है। अब दस मिनट के बाद हम इसको दोबारा से अच्छे से मसल लेंगे। तो बिल्कुल ही सॉफ्ट हो चुका है, बिल्कुल भी ये लग ही नहीं रहा कि दरदरा आटा हमने पीसा था, बिल्कुल सॉफ्ट आटा बनकर तैयार हो गया है। और अभी लेंगे हम उबले हुए आलू। तो आलू मैंने तीन लिए हैं, मीडियम साइज़ के आलू थे। अच्छे से बॉईल कर लिया, ठंडा होने के बाद अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। आलू हमें कद्दूकस करके लेना है। तो यहाँ मैंने आधा आलू लिया, आधा आलू का हम मसाला तैयार करेंगे जो हम बीच में भरेंगे। तो इसमें मैंने डाला है Hara dhaniya और जो vrat वाला नमक आया वो नमक डालना है, bhuna jira डालना है, आधा चम्मच हम Chat masala का डाल लेंगे। आप इसकी जगह aamchur powder भी डाल सकते हैं या फिर आप नींबू डाल दें एक चम्मच। साथ में चौथाई चम्मच मैंने डाला है लाल मिर्च। आप इसकी जगह बारीक काट के हरी मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं इसमें। और अच्छे से सभी चीज़ों को डालकर बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे।
तो अगर आप vrat में जो भी आ, मसाला आप नहीं खाते आप उसको स्किप कर सकते हैं, आप अपनी इच्छा के अनुसार मसाला इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ सभी को अच्छे से आटा की तरह अच्छे से लगाते हुए इसका आटा के जैसे लगाकर हम तैयार कर लेंगे और अब इसको हम रख देंगे साइड में जब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने जो आलू बचा के रखा था, तीन आलू लिए थे, उसी में से आधा बचा लिया था। और आलू के अंदर हम डाल लेंगे मूंगफली। तो मैंने पहले भून के कूट के रखी हुई थी, मोटी मोटी कूट लिया था, वो डालना है। दो चम्मच हम डालेंगे नारियल का बुरादा या नारियल का पाउडर भी आप बोल सकते हैं या डेसिकेटेड कोकोनट बोल सकते हैं आप। और एक हम हरी मिर्च डाल लेंगे बिल्कुल बारीक कटी हुई। चौथाई चम्मच हम लाल मिर्च का डाल लेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेंगे, vrat वाला नमक डाल लेंगे, भुना हुआ हम जीरा डाल लेंगे। साथ में हम डालेंगे aamchur powder. आमचूर पाउडर आप स्किप कर सकते हैं, अगर खाते हैं तो डाल लें। और साथ में हम डालेंगे Hara dhaniya बिल्कुल बारीक कटा हुआ और सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो ये हम जो अंदर का मसाला है वही बनाकर तैयार कर रहे हैं। आप friends वही बताए जो आप चीज़ अगर नहीं खाते तो आप मसालों को स्किप कर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया, मसाला हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इसको भी हम साइड में रख देते हैं और एक बार जो आटा हमने लगा के रखा है उसको हम पंद्रह से बीस सेकंड के लिए अच्छे से मसल लेंगे। तो ये बढ़िया से अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसको हम रख देते हैं साइड में और अब इसके अंदर से हम लोई लेंगे। जितना हम कचौड़ी बनाते हैं उतने हम लोई लेंगे। और लोई लेने से पहले हाथ में तेल या हम घी लगा लेंगे तो आटा हमारा हाथ में नहीं चिपकेगा और अच्छे से हम इसकी लोई बना लेंगे। तो इसको पहले हाथ से गोल कर लेंगे, इसके बाद हम हथेली में रख के इसको बीच से दबा देंगे और बीच में से दबा के हम जगह बना लेंगे जिसमें हम मसाला भरेंगे। तो यह मसाला मैंने एक चम्मच भरा है, छोटी वाली चम्मच है इसलिए मैंने एक भरा है। अगर बड़ी वाली चम्मच है तो आप आधा ही मसाला भरें। ज़्यादा मसाला भरेंगे तो ये अच्छे से बाहर आ जाएगा, फटे फट जाएगा। तो वैसे अभी इसको हम इकट्ठा करेंगे, हल्के हल्के हाथों से इसको कवर कर लेंगे, जो मसाला इसको बस कवर करना है। और बहुत ही आसानी से हो जाता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती, जो मसाला उसको कवर करना है हल्के हल्के हाथों से। और अभी इसको हम गोल गोल लड्डू की जैसे गोल गोल कर लेंगे हाथों से और गोल करके अब इसको हम टिक्की की शेप दे लेंगे आराम से। तो बहुत ही आसानी से ये हो जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं आती, बस मसाले को हमें कवर करना है, बस इतना भर हमें करना है। बाकी हम आराम से इसको गोल या कोई भी शेप दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से इसको टिक्की की शेप दे लिया, आराम से टिक्की मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। और ऐसे हम दूसरी टिक्की भी बनाकर हम तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं टिक्की मैंने बना लिया है, इसी तरह से मैंने दूसरी टिक्की को भी अच्छे से भर लिया है। तो इसको बस हल्के से मसाला कवर करना है और कुछ नहीं करना है। और हाथ से हम इसको लड्डू के जैसे बना लेंगे। लड्डू के जैसे बना के हम इसको दबाते हुए टिक्की की शेप दे लेंगे। तो इसी तरह से मैंने सभी को टिक्की को बनाकर तैयार कर लिया है friends. तो हमारा टिक्की बनकर तैयार है, देख सकते हैं कहीं से फटी नहीं, फट भी जाती है तो कोई इसमें दिक्कत नहीं आती है। तो यहाँ तेल को हमने गरम कर लिया है अच्छे से।
तो तेल मैंने ज़्यादा नहीं लिया, मैं इसको सेलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो और भी कम तेल में इसको फ्राई कर सकते हैं या घी में, तीन चार चम्मच घी में भी आप इसको आराम से सेक सकते हैं उल्ट पलट करके, बहुत ही करारी सिकेंगी। तो यहाँ मैं इसको हल्का सा सेलो फ्राई कर रही हूँ। तो यहाँ सभी टिक्की को जितनी इसके अंदर आएंगी पैन के अंदर हम उतना डाल लेंगे। तो यहाँ मेरे तकरीबन सभी इसके अंदर अच्छे से आ चुकी हैं। अब इसको हम दूसरी साइड से बहुत ही जल्दी पलट लेंगे, बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाती है। इसमें बिल्कुल भी टाइम लगता, दो से तीन मिनट तक ये अच्छे से फ्राई करके हमारी कुरकुरी सी बन जाती है। टोटली दो से तीन मिनट का टाइम लगता है। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से पलट लिया है और सभी को हम इसी तरीके से दो से तीन बार अच्छे से इसको पलट के फ्राई कर लेंगे। तो आप देखने से आपको पता लग जाएगा कितना सुनहरा कलर आया है। और फ्रेंड्स यकीन मानिए बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आपने एक बार इसको बना लिया तो आप बार बार बनाएंगे। और बिल्कुल भी अगर बच्चे व्रत रख रहे हैं तो आप इसको बना कर दे सकते हैं, बच्चों को पसंद भी आएगी। और अगर एक बार सुबह दे दिया तो बच्चों को फिर भूख भी नहीं लगती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी recipe थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ देख सकते हैं इसका कलर कितना सुनहरा आया है और ये बहुत ही साबूदाने का क्रिस्पी सा स्नैक्स बनकर तैयार है। फ्रेंड्स आपको ज़रूर पसंद आएगा, आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, मेरे कहने से एक बार ज़रूर बनाएं। तो यहाँ अभी इनको हम निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स अगर recipe कैसी लगी ज़रूर बताएं, अगर पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।